जब रोम जल रहा था तब नीरो बासुरी बजा रहा था आज का नीरो थोड़ा मॉडर्ण हो गया है और साथ ही उसकी तीम भी हम क्या देखते हैं जबरदस्ट फोटो शूट चल रहा है साफ सुत्रे प्राइवेट सी बीच पांस इतारा होटल के निजी समुद्र तट पर प्लास्टिक है और उसे बटोया जा रहा है प्लास्टिक की ही पणनी में विदेशी महमान के साथ कपड़ा बदल-बदल के फोटो सेशन चल रहा है और उधर प्रजा हहाकार में है रुदन में है भूकी है बेरोजगार है और सबसे बड़ी बात कि जंता की तकलीफ तक्री हमारी मुहिम जारी है न्यूस क्लिक के इसकाय क्रम खोज खबर में आप सब का स्वागत है भूक है तो सब्रकर रोटी नहीं तो क्या हुआ आज कल संसद में हैं जेरे बहस ये मुद्दा कभी की दुशियंद की पंक्तियां एक जन्नाटेदार तमाचे की तरह हमारे जहन में बचती हैं दुनिया भर के सबसे जादा भूके कुपोशित बच्चों की तादाद में भारत सबसे आगे बढ़ रहा है ग्लोबल हंगर इंडेक्स की जो नवीन्तम रैंकिंग जारी हुई है उसमें दुनिया के 117 देशों में विकास विकास और विकास का ढोल नगाडा पीटने वाले भारत को 102 स्थान हासिल करने का गौरव प्राप्त हुआ है हो सकता है इस पर भी आज या कल में राष्टी स्वेम सेवक संग के प्रमुख या फर्माएं कि भूक और कुपोशित होना भारत की परंपरा है या वे ये भी कह सकते हैं कि हंगर भारती परंपरा का हिस्सा नहीं है या शब्दावली बाहर से आई हुई है इस दौर में कुछ भी संभाव है फिलहाल तमाम आकणों को दबाने और मीडिया को पूरी तरह से कबजे में कर लेने के बावजूद ये तथ्य बाहर आ रहे हैं युनिसिफ की ताजा रिपोर्ट बताती है कि भारत के आधे से अधिक बच्चे भीशन को पोशन का शिकार है लाखों लाख भारती बच्चे ठिगने और कम बजन के हैं भूख से बिलबिलाते बच्चों की तस्वीर कि आपके जहन में उभरी जारखन की 11 साल की संतोशी की हिदे विदारक तस्वीर जो मा की गोद में भात भात मांगते हुए मर गई अर्थ शास्त्री जौंद्रेज और रितिका खेरा लंबे समय से ये तथ्थे सामने ला रहे हैं कि आधार कार्ट को राशन से जोड़ कर गरीबों पर जुल्म किया जा रहा है बच्चे, बूढ़े और महिलाएं सब खाने से महरूम हो रहे हैं भूग से बिलबिला रहे हैं अभी थक सिर्फ जारखंड में 13 लोगों की मौतों का ब्योरा सामने आया है जहां जो एक्टिविस्ट हैं जो राइट टू फूड के एक्टिविस्ट हैं वो यह साबित कर पाए हैं कि इनकी मौतें सीधे सीधे आधार कार्ड से इनका राशन कार्ड लिंक ना हो पाने की वज़़े से हुई हैं इन तमाम लोगों को और ऐसे अंगिनत लोग जिए अभी तक हमारे ब्योरों में नहीं चड़े हैं वे भूखे हैं भारत का एक अच्छा खासा हिस्सा भूख में हैं कुपोशन में हैं इसी ओर ग्लोबल हंगर इंडेक्स भी चीख चीख कर कह रहा है कि देश की जो विकास की रा है वो लोगों को भूख की ओर ले जा रही है यह सारा जो विकास का माया जाल फैलाया गया है जिसके बारे में सुबे से शाम तक प्रधान मंत्री नरेन मोदी ग्रिह मंत्री और तमाम लोग दावे कर रहे हैं चुनाओं में घोशनाएं कर रहे हैं दर असल यह सारे जूटे हैं पंजाब एंड महराष्ट कॉपरिटिव बैंक पी एमसी बैंक के साथ हजार खातादारक लुट गए हैं बरबाद हो गए हैं और वे सडकों पर जार जार रो रहे हैं तीन लोग अब तक जान गवा चुके हैं और अंगिनत जाने दोधारी तलवार पर लटकी हुई हैं लेकिन हमारी प्यारी वित्यमंत्री बता रही हैं कि सब कुछ ठीक ठाक है थोड़ी बहुत जो गरबर दिखाई दे रही है वह सब पिशली हुकुमोतों का किया धरा है PMC बैंक में अपनी गाड़ी कमाई जमा करने वाले भारती नागरिक पैसा नहीं निकाल पा रहे हैं वे बरबाद हो रहे हैं वे सरकार से कह रहे हैं कि तुरंत हसक शेप किया जाए उनका पैसा उन्हें मिले वहीं दूसरी तरफ देखिए क्या हो रहा है State Bank of India, SBI ने 220 डिफॉल्टरों बकायदारों को 76,600 करोड रुपे, 76,600 करोड के कर्ज बटे खाते में डाल दिये हैं इन में से हर एक पर ध्यान दीजें हर एक के पास लगबग 100 करोड रुपे का बकाया था और ये जानकारी सूचना के अधिकार के तहट हम तक और आप तक पहुच पाई है जी हाँ वही सूचना का अधिकार जिसके बारे में ग्रिह मंत्री का कहना है कि अब लोगों को इसकी जरुवती नहीं हो रही क्योंकि सरकार सारा खेल खुलम खुला कर रही है बात भी सही है जिस तरह से अर्थविवस्था को बैठाया जा रहा है ये सब के सामने है अभी देखिए तेल की मांग अपने नियूंतम पर पहुच गई पेट्रोलियम प्लानिंग और अनलिसिस सेल के जो डाटा है उसके अनुसार जुलाई 2017 के बाद डीजल और इंडस्ट्रियल फ्यूल में उसकी जो मांग आई है उसमें गिरावट हुई है यह 16.06 मिलियन टन से गिरकर 16.01 मिलियन टन पर हो गई है मंदी सिर्फ अद्योगिक छेत्र में ही नहीं जानवरों के छेत्र में भी हो रही है थोड़ी हैरत होगी लेकिन जो 20 वा लाइफ स्टॉक सेंसेस चल रहा है उसके अनुसार हिंदी भाषा भाषी छेत्रों में और खास सोर से प्यारे उत्तर प्रदेश में जानवरों की संख्या लगातार कम हो रही है वहीं पश्यम मंगाल में इसमें थोड़ी बढ़त हुई है पूरे देश में जानवरों की संख्या में मामुली वृधी दर्ज की गई है 2012 में यह संख्या थी 190.90 मिलियन और अब 192.42 मिलियन उत्तर प्रदेश में इसी दोरान में आप पाएंगे कि इसमें 4 फीसिदी की गिरावट हुई है इन आकड़ों से कम से कम एक बात तो साफ है कि जो पूरी राजनीती गाए के इर्दगिर्द भाजपा कर रही है इसने ग्रामीर अर्थ विवस्था का तो बंटाधार किया ही है साथ ही गाए और बाकी जानवरों को पालना भी नॉन प्रोड़क्टिव कर दिया है किसान सहित बाकी लोग आज की तारीख में इसे पालने में कतरा रहे हैं और इसका ही दुश्परणयाम हमें दिखाई दे रहा है कि इंकी संक्या लगातार गिरती जा रही है मोदी सरकार में आईटी मंत्री रवी शंकर प्रसाइब कहते हैं कि आर्थिक मंदी कहीं नहीं है और इसका जो प्रमाण देते हैं वो बताते हैं कि किस तरह से महश तीन फिल्मों ने एक सो बीस करोड़ रुबे की कमाई की यूज बिजनेस भाई मॉवीज दो अक्टूबर को तीन मॉवीज रिलीज होई और मिश्टर कोमल नाटा है बहुत बड़े फिल्म ट्रेट के हैं अब जानती होँगे उन्होंने कहा है कि दे नैशनल होलिडे आफ सेकेंड अक्टूबर सो अर्निंग ओफ ओवर वन ट्वेंटी वन ट्वेंटी करोर रेकॉड बाई थी मॉवीज वार और जोकर और सायरा अब जब देश में एकोनमी थोड़ी साउंड है तभी तो एक दिन में एक सो बीस करोड रुपा रिटर नाता है और साथी साथ उन्होंने पूरी बेशर्मी के साथ यह भी क्या हा कि NSSO डाटा जो अनिम्प्लॉइमेंट पर है वो पूरी तरह से गलत है मैं उस रिपोर्ट को गलत कहता हूँ और पूरी जिम्वारी के साथ NSSO ने जो मैंने इतनी आपने बताय उसको उसमें रखा है हाला कि बाद में जब खीशतान हुआ कुछ बाते हुई तो उन्होंने कहा कि मेरे स्टेटमेंट को सही ढंग से नहीं लिया गया लेकिन यह तो हकीकत है कि 120 करोड रुपे की कमाई हुई यानि एक के बाद एक तमाम मंत्री यह साबित कर रहे हैं कि अर्थववस्था में सब कुछ सही है और हाल यह है कि मोदी की सरकार है तो वो चाहते हैं कि अगर वो दिन को रात कहें तो हम और आप भी मान लें कि इस समय दिन नहीं रात है लेकिन अब क्या करें? माम लख़ी बार थोड़ा गरबड भी हो जाता है कमबक्त ऐसे ही समय अर्थशास का जो नोबेल पूरसकार है वो मिल गया भारती मूल की अर्थशास्त्री अभिजित बेनर जी, उनकी पतनी, इस्तर डुफेलो और माइकल क्रीमर को इन तीनों की जो टीम है वह लगातार, लंबे समय से गरीबी पर काम कर रही है और मिनट मिनट में ट्वीट करने वाले हमारे प्रधान मंत्री अभिजित और उनकी पूरी टीम को नोबेल प्राइज मिलने पर बधाई देने में चार घंटे का समय लगाते हैं और ये परेशानी हम और आप समझ सकते हैं और ये तब ज़्यादा उजागर हो गई जब अर्थशास्त्री अभिजीत ने खुल कर बताया कि भारती अर्थवेवस्था बुरी हालत में है, लोगों की खपत कम हुई है और जो जानकारी सामने आ रही है ऐसा बहुत कम होता है, बहुत ही रेर है कि लोग खर्श कम करें, खपत कम करें और साथ ही वो ये भी कहते हैं कि जिस तरह से आकडों में हेर-फेर हो रहा है इसके बावजू जो संकेत मिल रहे हैं वे बहुत चिंता जनक हैं वे नोट बंदी पर बात करते हैं वे सरकार की तमाम ऐसी नीतियों पर बात करते हैं जिस पर बात करना मोधी सरकार को पसंद नहीं है कश्मीर को नासूर बनाने की भाश्पा की राजनीती के खिलाफ आवाजें लगातार उठ रही हैं कश्मीर में भी और बाहर भी कश्मीर को डिटेंशन सेंटर बने सत्तर दिन होने जा रहे हैं घाटी में औरतों ने विरोध प्रदर्शन किया उनकी गिरफतारी हुई उन्हें बंद किया गया लगातार चंचंचन के खबरे हमारे पास आ रही है कि लोगों का गुस्सा फूट रहा है कश्मीर के बाहर भी लोग लामबंध है गुजरात में भी 132 प्रबुत नागरिकों ने कश्मीर में ब्लॉकेश के खिलाफ पत्र लिखा और कश्मीरियों के दुख के साथ खुद को जोड़ा इस बारे में गुजरात के एक्टिविस्ट देर देसाई ने हमें बताया कि गुजरात में बड़े पैमाने पर लोग कश्मीरियों के साथ समर्थन जताते हैं और ये बहुत मानी खेज है कश्मीर के हालात पर हमने बात की श्रेनगर में अपना कारोबार चलाने वाली और सोशल एक्टिविस्ट महजबीन भट से महजबीन आप कश्मीर के रहने वाली हैं वहाँ बिजनेस आप करती हैं सोशल एक्टिविस्ट हैं हम आप से जानना चाहते हैं कि अभी क्या हालात हैं इसे आप देख रही हैं कश्मीर के हालात को? As a social activist या as a entrepreneur जो present situation है उसका मतलब असर क्या पड़ा एक business नए business entrepreneur पे और ये मतलब जो social life है एक women की क्योंकि हमारा ज़्यादा काम वीमेन के ओपर ही होता है तो मुझे लग रहा है कि overall एक women ही victim है हर एक जो भी conflict होता है जो भी कोई situation होती है एक women पे direct impact पड़ता है उसका दूसरा जो entrepreneur का मसला है यहां से government या कोई भी बोर रहे हैं कि हम development चाहते हैं employment generate करना चाहते हैं तो जो नए entrepreneur हैं जो youth हैं जुन्होंने चाहा कि हम कुछ अपना enterprise start करे, establish करे जो present situation हो गए उससे तो उनका पहले ही पहले ही sit up ही है जो उनने initiate किया था वो initiate जो ही खतम हो गया था उनका जो एक plan future plan होता है हर एक बच्चे का हर एक youth का, तो वो मेरे खायल से वो mentally चाहे वो women entrepreneur हो या एक men entrepreneur हो या एक youth हो तो उस पे तो direct impact पड़ा है बहुत ज़्यादा impact पड़ा है और इसका बहुत आगे तक इसका effect रहेगा कश्मीर को एक बहुत बड़े detention center में जैसे अभी change किया है कश्मीर में जो सफाई करमचारी समुदाय है उसके उपर भी काम करती रही है जिने वातल समाज या शेक समाज कहा जाता है कश्मीर में सब के बारे में बात हो रही है इस समाज के बारे में बहुत कम या तकरीबन नहीं के बराबर खबर आ रही है क्या हाल है कश्मीर के सफाई करमचारीों का अगस के बाद से इनकी धैरक इनकी अरनिंग पर इनकी लाइवलिहुड पर बहुत बड़ा फरक पड़ा है बहुत ज़्यादा फरक यह उनकी जो लोग है वो खाने को भी नहीं होता है किसी किसी टायम वहां पर ऐसी अल्रेड़ी उनकी सिचुवेशन है आप आई हैं आप मिली हैं बहुत सारी कम्मुनिटीज में गए हैं तो आपने देखा हैं कि वो जो दिन में कमाए या एक हफ़ते में कमाए वह चलता है तो जब ऐसी सिचुवेशन होती हैं तो ऐसे सेक्शन बिलकुल इसके उपर बहुत ज्यादा असर पड़ता है और बहुत इनका लावली हुड बहुत भी एफेक्ट होता है दोस्तों ये दोर बहुत विचेतर है आज की तारीख में अगर हम और आप इकबाल का जो सबसे मशूर गाना है जो सबसे मशूर नजम है उसे गाते हैं तो क्या पता ये जो सरकार है ये जो हुकूमत है यह सोचे कि हम कोई धार्मिक तंत्रमंत्र कर रहे हैं कुछ दुआ कर रहे हैं जैसा हमने देखा कि उत्तरप्रदेश के पीली भीद के एक चोटे से विद्याले में जहां पर बच्चे इस गाने को गा रहे थे लंबे समय से गाते रहे हैं लपे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी जिन्दगी शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी ये साधारन सी पंक्तियां उस प्रिंस्पल के खिलाफ एक बड़ा जुर्म बनी और सिर्फ उस प्रिंस्पल के खिलाफी नहीं इस डेमोक्रिसी के खिलाफ भी एक बड़ा केस बनता जा रहा है और अगर ये हाल रहा हमारे वतन का कि इकबाल को गाना अगर एक अफराद है एक जुर्म है तो हमें और आपको सोचना पड़ेगा कि इस जम्हूरियत को इस डेमोक्रिसी को हम और आप मिलकर कैसे बचा सकते हैं आज न्यूस क्लिक के खोजखबर कारिक्रम में बस इतना ही बना रहेगा हमारा और आपका साथ लाइक करिए, शेयर करिए, खोजखबर